अब देखो, मुझे Antman and the Wasp Quantumania का ट्रेलर अच्छा तो लगा, लेकिन उतना ज़्यादा भी नहीं जितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। तो फाइनली मार्वल ने Antman and the Wasp Quantumania का ट्रेलर रिलीज़ कर दिया और इस ट्रेलर को देखने के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि ये तो सिर्फ शुरुआत है, ये कैंग का वेरिएंट तो कुछ भी नहीं, आगे जो कैंग के वेरिएंट्स हमें देखने को मिलने वाले हैं वो इससे भी ज़्यादा खतरनाक और बैड एस होने वाले हैं। क्योंकि ट्रेलर की स्टार्टिंग से ही हमें पता लग जाता है कि कैंग स्कॉट को टाइम का लालच दे रहा है, क्योंकि वो जानता है कि स्कॉट की सबसे बड़ी कमज़ोरी उसकी बेटी है और अगर एक बार उसे वो चीज़ मिल जाए जो वो चाहता है तो वो उसके लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाएगा। और स्कॉट की इसी कमज़ोरी का फ़ायदा उठा के कैंग स्कॉट को एक ऑफर देता है कि अगर तुम मेरा काम करोगे तो मैं तुम्हें वो दूंगा जो तुम्हें चाहिए। और कैंग का ये ऑफर सुनने के बाद स्कॉट कैंग के ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है और फिर उसे वही मिलता है जो वो डिजर्व करता था, धोखा। अब देखो, ऐसी बात नहीं है कि स्कॉट को किसी ने मना नहीं किया था, जेनेट स्कॉट को मना करती है कि वो कैंग की बात ना माने, लेकिन सुनना किसको है भाई। अब देखो, जेनेट जिस तरीके से स्कॉट को मना कर रही थी उससे तो ये लग रहा था कि जेनेट कैंग को जानती है, वो भी अच्छी तरह से। और ऐसा भी हो सकता है कि जो ऑफर कैंग ने स्कॉट को दिया है वो ऑफर उसने पहले जेनेट को दिया हो। अब देखो, अगर ओवरऑल ट्रेलर की बात करें तो ट्रेलर अच्छा था। ट्रेलर का विजुअल स्टाइल, बीजीएम और साथ ही साथ ट्रेलर का जो ओवरऑल फील था वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, लेकिन उतना भी नहीं जितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। मेरे हिसाब से इन्होंने ट्रेलर में कुछ ज़्यादा ही रिवील कर दिया और जो थ्योरीज हमने इस मूवी को लेकर बनाई थी वो कहीं ना कहीं सच भी होते हुए दिख रही है। खैर, तुम्हारे क्या ओपिनियन है इस ट्रेलर पे मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना। साथ ही साथ अगर तुम चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching.